हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल विवेक राणा स्टॉक्स पर दिल से। दोस्तों बात करेंगे top three best penny share जो तीस रुपये के नीचे ट्रेड कर रहे थे और आपको हमने ये स्टॉक तीन हफ्ते पहले अपडेट दिया था वीडियो के माध्यम से, और जो वो स्टॉक्स है करंटली काफ़ी अच्छे आउट परफॉर्म कर रहे हैं और उन्हीं से कुछ स्टॉक्स हमें आज के दिनों के अंदर मेरे ख्याल से आठ या दस परसेंट के आसपास के रिटर्न दे रहे हैं। तो मैं किन तीन बेस्ट पेनी स्टॉक बिलो तीस रुपये बात कर रहा हूँ, अगर आपको जानना चाहते हो तो डेफिनेटली वीडियो को लास्ट तक देख के जाना, ठीक है। और साथ में वीडियो को शेयर कर देना फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सएप में। अगर आप ये काम करते हो तो डेफिनेटली इस संडे को एक क्लास होने वाली है फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर वो आप काम करते हो तो डेफिनेटली उसमें आपको पार्टिसिपेशन का लिंक मिल जाएगा। शेयर करने के बाद जो लिंक होगा वो हमारी we are stocks करके हमारी इंस्टाग्राम आईडी है, वहाँ से आपको रिसीव हो जाएगा। वहाँ मुझे आप हाई कर देना जब एक बार जब आप शेयर कर दो वीडियो को, ठीक है। तो शेयर पक्का कर देना और साथ में लाइक तो दबा देना, ठीक है। तो मैं किन तीन best top three penny stock की बात कर रहा हूँ जो तीस रुपये के नीचे ट्रेड कर रहे हैं, देख लेते हैं। दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में जो हमारा पहला तीस रुपये के नीचे का पेनी स्टॉक था उसका नाम था Texmaco pipes and products limited. अभी छब्बीस रुपये अस्सी पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है और आज स्टॉक ऑलमोस्ट चार परसेंट के आसपास अप भी था, राइट। और ये स्टॉक आपको हमने बहुत पहले से तेईस रुपये के लेवल्स में दिया था दो महीने पहले, और हाल फिलहाल के दिनों में जब स्टॉक मार्केट गिर रही थी आपकी, तो मैंने जब स्टॉक चौबीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था तो एक वीडियो बनाया था, उसमें मैंने शेयर किए थे तीन top three penny stock below तीस रुपये, ठीक है। तो ये उनमें से एक स्टॉक था। और दोस्तों आपको याद होना चाहिए, मैं आपको बहुत चीज़ें बार बार बोलते रहता हूँ, रिपीट करते रहता हूँ। स्टॉक मार्केट में आपको वेट करना है अपॉर्चुनिटी का, ठीक है, चेज़ नहीं करना है किसी स्टॉक को। दोस्तों ये जो स्टॉक था पेनी स्टॉक, ये स्टॉक लगातार जनवरी से हम, हम ट्रैक कर रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल फॉलो करते हो तो डेफिनेटली आपको पता है हम आपको वो स्टॉक्स देते हैं जो मैं खुद बाय करता हूँ और जो मुझे लगता है कि भैया फ्यूचर में इनका ब्राइट फ्यूचर है, ठीक है। तो ये स्टॉक आपको हमने यहाँ कहीं रिकमेंड किया था जब एक स्टॉक तेईस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था जनवरी के आसपास, ये जो स्विंग है आपका, ठीक है। स्टॉक ने पैंतीस रुपये का हाई भी लगाया और जब स्टॉक आपका तैंतीस रुपये पैंतीस रुपये चले गया था तो यहाँ पर आता है गेम। बहुत सारे लोग करते हैं क्या, स्टॉक को चेज़ करते हैं। तो मैंने आपको बहुत क्लियर वर्डों में कहा है कभी स्टॉक को चेज़ मत करो, वेट करो। स्टॉक डेफिनेटली अपने सपोर्ट एरिया के पास आता है, सपोर्ट एरिया के पास आता है और वहाँ से बाउंस बैक करता है। और दोस्तों देखिए ये स्टॉक दोबारा से जिस प्राइस में आपको हमने दो महीने पहले अपडेट दिया था तेईस चौबीस रुपये के आसपास, स्टॉक दोबारा से उसी प्राइस में आया। तो इसको बोलते हैं सपोर्ट, ठीक है। कोई भी स्टॉक अगर ऊपर जाना है तो वो सपोर्ट में पक्का डेफिनेटली सपोर्ट लेगा। रजिस्टेंस जैसे ब्रेक होता है फिर ये सपोर्ट की तरह काम करता है, फिर ये ऊपर जाता है, नीचे आता है, ऐसे जाता है, ठीक है। तो सपोर्ट रजिस्टेंस को समझो और उसके बेसिस पे काम करो, ठीक है। तो ये था हमारा पहला स्टॉक। इसमें आज बहुत अच्छा कामकाज हुआ, सिक्सटी परसेंट के आसपास क्वांटिटी लोग घर लेके गए। मैं पहले आपको हमारा पुराना वीडियो दिखा रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा आ, हो जाए कि हाँ हमने आपको दिया था।
तो दोस्तों वो ये वीडियो था, ठीक है, जो एक हफ्ते पहले आपको अपडेट दिया था। तो इसके अंदर मैं क्लिक कर देता हूँ, आपको तीनों के तीनों के स्टॉक के नाम। दोस्तों ये तीन स्टॉक आपको मैंने रिकमेंड किए थे, उसमें से हमारा पहला स्टॉक था मॉर्फन लैब। उस समय इस स्टॉक का प्राइस इकतीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था। अगर अभी हम स्टॉक का प्राइस देखते हैं तो अभी स्टॉक का प्राइस आपका पैंतीस छत्तीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। और ये स्टॉक मुझे काफ़ी पसंद आता है लॉन्ग टर्म बेसिस में। ये स्टॉक मुझे क्यों पसंद आता है? तो दोस्तों ये, ये स्टॉक मुझे लॉन्ग टर्म के लिए इसलिए पसंद आता है, मॉर्फन लैब कंपनी लगातार प्रॉफिटेबल कंपनी है और अगर मैं गलत नहीं हूँ तो कंपनी डेट फ्री कंपनी है और प्रमोटर की होल्डिंग ठीक ठाक है कंपनी में, ऐसा नहीं कि प्रमोटर की होल्डिंग बहुत कम है। आप देख सकते हो करंट प्राइस चल रहा है छत्तीस रुपये के आसपास। स्टॉक ने लास्ट पाँच दिनों का अगर आप चार्ट देखते हो तो एक हाई लगाया है सैंतीस अड़तीस रुपये के आसपास का, और मुझे लगता है जैसे स्टॉक फोर्टी वन का हाई ब्रेक करेगा डेफिनेटली आपको लंबे टारगेट देखने को मिल सकते हैं, आराम से पचास रुपये के टारगेट, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली अब बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं सर कि क्या स्टॉक को अब बाय कर ले, तो दोस्तों मैं ये बोलूँगा देखो भाई आपका अपना पैसा है, प्लीज़ आप ना अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र सलाह ले लो। अगर आपका कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं है तो आप मुझे डीएम कर सकते हो Instagram में, डेफिनेटली उत्तर मिल जाएगा एक हफ्ते के अंदर। या तो भाई अगर आपको बाय करना है तो आप या तो वेट करो नीचे आने का, या आप क्या करो, अगर आप हज़ार रुपये लगाते उस समय, मान लीजिए जब ये तीस रुपये के आसपास था, तो अभी पाँच रुपये ऊपर जा चुका है, ठीक है। तो मतलब अब आप हज़ार रुपये ना इन्वेस्ट करके आप अभी लगाओ मात्र चार सौ रुपये, ठीक है। अगर गलती से गलती से ये स्टॉक तीस रुपये दोबारा आ जाता है तो आपके पास पैसा होना चाहिए नीचे बाय करने के लिए। मार्केट में हम गलती यही करते हैं कि हम पूरा का पूरा पैसा एक बार में इन्वेस्ट कर देते हैं, जो बहुत बड़ा मिस्टेक और ब्लंडर मिस्टेक होती है। आपको वेट करना है स्टॉक को दोबारा नीचे आने का। और भैया देखो मार्केट हंड्रेड परसेंट प्रिडिक्ट कोई नहीं कर सकता कि कहाँ जाएगी। आपको सिर्फ एक संभावना होती है कि भैया मैंने अगर छत्तीस में बाई किया है, अगर स्टॉक तीस रुपये आ जाता है तो डेफिनेटली वहाँ पर एवरेज करने के लिए आपके पास पैसा होना चाहिए। अगर उससे पैसा नहीं होगा तो डेफिनेटली आपको नुकसान का भी हो सकता है, इसलिए मैं कहता हूँ, ठीक है भाई। तो हमारा पहला स्टॉक आपने देख लिया, बढ़ते हैं हमारे दूसरे स्टॉक की तरफ। दोस्तों हमारा जो दूसरा स्टॉक था देख सकते हो स्क्रीन में, टेक्समैको पाइप शेयर चौबीस रुपये के आसपास में ट्रेड कर रहा था, ठीक है। और दोस्तों बोल देना चाहता हूँ company is a profitable company, right. Company के जो रिजल्ट है काफ़ी शानदार आए थे, अपनी बुक से काफ़ी सस्ते में ये कंपनी अभी ट्रेड कर रही है, राइट। तो ये कुछ कारण थे जिस वजह से मैंने ये स्टॉक आपको तीस रुपये के नीचे के दिया था। तो भाई अगर आपको विश्वास नहीं होता तो आप खुद ना इसके एक बार प्रॉफिट चेक कर लीजिए, तब आपको शायद विश्वास और यकीन हो जाए। तो मैंने आपको दो स्टॉक्स बता दिए जो हमें एक अच्छी रिटर्न फ्यूचर में देके जा सकते हैं। अब बात करते हैं हमारे तीसरे पैनी स्टॉक की, जो एक रेलवे की कंपनी है। तो मैं स्टॉक का प्राइस दिखा देता हूँ उस समय जब ये चल रहा था, और ये स्टॉक अभी भी उसी प्राइस के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। दोस्तों आप स्क्रीन में देख सकते हो जिस तीसरे पेनी स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ जो तीस रुपये के नीचे ट्रेड कर रहा है, उसका नाम है R V N L, rail Vikas Nigam limited. जी हाँ दोस्तों, उनतीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। और ये स्टॉक जैसे इसका ओ एफ एस आया था, आपको पता है स्टॉक ने छब्बीस रुपये का लो लगाया था और एक वीडियो के माध्यम से आपको अपडेट दिया था मैंने कि ट्वेंटी एट, ट्वेंटी सेवन के आसपास स्टॉक काफ़ी पसंद आ रहा है मुझे, आप बाय करके होल्ड कर सकते हो। और ये स्टॉक भैया एक मल्टी बैगर स्टॉक है, ये तो आप मान लीजिए, मेरी मार्क my word कर लीजिए, ये एक मल्टी बैगर स्टॉक बन के आएगा फ्यूचर में। क्यों? क्योंकि कंपनी के पास बुक्स में अगर बात करते हैं प्रोजेक्ट्स की तो भाई पचहत्तर हज़ार करोड़ के प्रोजेक्ट्स पड़े हुए हैं और लगातार कंपनी को प्रोजेक्ट्स मिलते रहते हैं, ठीक है। और हाल फिलहाल के दिनों में जो इसका ओ एफ एस आया, पंद्रह परसेंट का जो सेल किया है गवर्नमेंट ने, उसमें से एट परसेंट का स्टेक ना एल आई सी ने बाय कर लिया, एल आई सी ने। तो भाई एल आई सी जैसी कंपनी ने इतनी बड़ा आप बोल सकते हो इंस्टीट्यूशन ने बाय किया है इस स्टॉक को। तो भाई डेफिनेटली आप स्टॉक को डाल में रखिए। अगर आप स्टॉक को बाय करते हो करंट मार्केट प्राइस में तो आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए मेरे हिसाब से बीस रुपये के नीचे, और आप वेट कर सकते हो स्टॉक के टारगेट के लिए कम से कम सौ रुपये। और दोस्तों ये जो स्टॉक है मैं आपको चार्ट दिखा देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो आर वी एन का चार्ट मैंने खोला, उसी प्राइस का इसमें अभी ट्रेड कर रहा है। और मैंने सुना है दोस्तों आर वी एन एल की एक खबर आई है, इसी महीने ये डिविडेंड देने वाला है, सात अप्रैल की डेट है मेरे ख्याल से, अगर मैं गलत नहीं हूँ, ठीक है। सात अप्रैल को शायद ये डिविडेंड देने वाला है, एक्स डेट है। अगर मैं गलत हूँ तो नीचे कमेंट करके बता सकते हो। डेफिनेटली अगर आपको बाय करना तो आपको डिविडेंड भी अच्छा खासा इसमें मिलेगा, एक रुपये के हिसाब से इसमें डिविडेंड मिल रहा है। अगर आपके पास हज़ार क्वान्टिटी होगी तो आपको हज़ार रुपये का डिविडेंड ये कंपनी देने वाली है इस महीने। तो भैया डिविडेंड भी स्टॉक का आने वाला है, डेफिनेटली डिविडेंड आएगा तो ये स्टॉक न्यूज़ में रह सकता है। ये स्टॉक यहाँ से डेफिनेटली पंप होगा, पंप मतलब जंप होगा ऊपर की तरफ। तो डेफिनेटली भाई इस स्टॉक को भी आप रडार में रख सकते हो। तो मैंने आपको तीन जो पेनी स्टॉक बताया तीस रुपये के नीचे, भाई तीनों के तीनों शानदार स्टॉक्स है। मैं बता देना चाहता हूँ, अभी रिपीट कर देना चाहता हूँ। पहला स्टॉक है टेक्समैको पाइप, बहुत बढ़िया कंपनी, लगातार प्रॉफिटेबल है, कंपनी के प्रॉफिट जंप हुए। और दूसरा है मॉर्फिन लैब, ये तो भैया बहुत शानदार कंपनी है, ये एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है, ठीक है भाई। इस स्टॉक को डेफिनेटली रडार में रखो। और तीसरा स्टॉक है आर वी जो आपने देख लिया है, और ये स्टॉक तो भैया हॉर्स इन दोनों स्टॉक्स का बाप है। इस आर वी का मेरे हिसाब से जो मेरा टारगेट है सौ रुपये का है। तो भैया देख सकते हो आप कि कितना बड़ा पोटेंशियल है इस स्टॉक्स में, और तीनों कंपनी के प्रॉफिट शानदार है, ठीक है। मैंने आपको कुछ कूड़ा कंपनी नहीं दी है, तीनों कंपनी के प्रॉफिट शानदार है और तीनों स्टॉक्स अपने हाई से थोड़े नीचे ट्रेड कर रहे हैं। मजे वाली बात यही है, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली तीनों स्टॉक्स को रडार में रख सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब तो आप कर ही देते हो, लेकिन कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा, क्योंकि मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, ठीक है भाई। तो मेहनत को अप्रिशिएट किया करो। तो मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।